नमस्कार दोस्तों, मैं विकास विश्वकर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का SSC MAKER पर। बड़ी उम्मीद के साथ से सोच सकता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। लेकिन आज का जो क्वेश्चन होगा लाजवाब तरीके से होगा, किसी बच्चे को डरना नहीं है। अगर वो तैयारी कर रहा है, चाहे वो CRPF का कर रहा है, चाहे वो VDO का कर रहा है, उसे जरा सा भी डरने की आवश्यकता नहीं है। वो सारी हिंदी यहीं से कवर होगी, जहां पर मैं दिखाने की कोशिश करूंगा। जस्ट आपको ये चीज पता होना चाहिए कि यहां पर आपकी क्लास आपके ऐप पर चल रही मात्र टू फिफ्टी, अगर CRPF को कुछ बच्चे टारगेट किए हुए हैं तो। हम देर ना करते हुए अपने क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। आज का क्वेश्चन बहुत अच्छा है और लाजवाब तरीके से क्वेश्चन है, काफी ज्यादा क्वेश्चन आज देखने को आपको मिलेगा। गुड इवनिंग का समय हो चुका है, सभी को गुड इवनिंग बोल दिया भाई, सभी को सभी को गुड इवनिंग है। और आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर एक से कि क्या प्रश्न आपका कहता है। यहां पर एक नंबर का क्वेश्चन आया हुआ है आपके सामने। क्या सस्ता और क्या महंगा होता है क्वेश्चन में कई बार एग्जाम में देखने को मिला है। और आपको यह पता होना चाहिए किसी प्रकार का जल्दबाजी नहीं करना आपने किसी एग्जाम को अगर ठाना हुआ है तो। अगर आप किसी एग्जाम को मजाक में देना चाहते हो तो दे सकते हो, लेकिन आपने यह सच्चाई से मन में ले लिया है कि नहीं इस बार इस वैकेंसी को खाली नहीं जाने देंगे, तो आपको आराम से पढ़ना है। और मैं आराम से ले चलूंगा एक क्वेश्चन से दस तक, और आपको उस हिसाब से ही चलना है। रिप्लाई करिए कि नीचे दिए गए वाक्यांश के लिए आपको एक शब्द बताना है, विकल्पों में से उचित विकल्प चुनना है आप सभी को। हमें क्या पता है क्या नहीं है, बस सिर्फ इतना जरूर पता होना चाहिए कि जो सब कुछ जानता हो, जो जानते हो सब कुछ जानने वाला होता है, उसी को हम कहते हैं क्या, सर्वज्ञ कहते हैं। राइट ऑप्शन ये है। जानकारी नहीं होता, वैज्ञानिक नहीं, स्वार्थी तो भाई सब स्वार्थ ही निकल जाता है तो उसका ज्यादा काम अच्छा हो जाता है। स्वार्थी आपको लाइफ में कभी नहीं बनना है। अगर जानकारी है तो सर्वज्ञ कहलाएंगे। टू है आपका बोध का विलोम क्या होता है। कई बार बोध जो है ये सस्ता बोध है। आप कहते हैं कि बोध के लिए विलोम क्या होगा, बोध की विलोम की बात आती है तो अ लगा दो और बोध को ज्यों का त्यों उतार दो, अबोध कहलाएगा। अगर ऑप्शन में कहीं नजर आ रहा होगा इस अबोध को तो आप करेक्ट ऑप्शन कहेंगे तो ये कहेंगे बोधि है मेरे दोस्त, बोधि के अंतर्गत सारी चीजें नहीं आती, यहां पर अबोध दिया हुआ था जो करेक्ट है किसका, बोध का। तो आपका सी ऑप्शन यहां पर करेक्ट होता है। और आपका अगला क्वेश्चन दिया हुआ है तीन नंबर, दिए गए वाक्य में उचित परसर। परसर का मतलब कोई समझता है, हर एक जगह अलग अलग चीजों के नाम से जानते हैं। अगर कहीं परसर्ग लिखा हुआ है तो आप उसे परेशान नहीं होंगे, इसको हम कारक भी कहते हैं, कारक भी कह देंगे, जरा से दिक्कत नहीं होगा। अब आगे क्या कहा है कि चयन करें, रिक्त स्थान को भरना है। मगध की, मगध की सीमा आपको ने में की से रोका नाम का जाना जाता है। ये रोका नाम का राज्य था।
रोका नाम का राज्य था। कौन होगा वो करेक्ट ऑप्शन? तो अब मगध की सीमा में, में अधिकरण में होता है, तो आपको पता हो चुका है भाई कि यहां पर हम कहेंगे में करेक्ट होगा और बाकी ऑप्शन नहीं बैठ रहा था। तीन नंबर के बाद हम चार नंबर पे हैं और आपको ये कई बार लिखा है प्रहलाद लिखता है, प्रहलाद, तो बच्चा डर जाता है कि सर प्रहलाद को एक्चुअली में कैसे लिखा जाए। कहते हैं कि पिताजी का नाम या फिर मेरे पड़ोसी का नाम, किसी का नाम प्रहलाद है और प्रहलाद के ही अंतर्गत यह नहीं पता पता कि चीजें आपका कहां पर लिखी गई हैं। क्या इस प्रहलाद को सही तरीके से आंसर दिया जा सकता है? जी, इस प्रहलाद को सही तरीके से आंसर दिया जाता है, जी दिया जा सकता है। आपका प्र नहीं, प्र होता है लेकिन ल पहले लग गया, प्रहलाद होता है, प्रहलाद यहां पर दिया हुआ था बी ऑप्शन पर, ये नहीं है, ये नहीं है, ऑप्शन कट गया, बी करेक्ट निकल गया। जैसे ही बी करेक्ट निकला हम चल गए फाइव की तरफ। फाइव नंबर पे आए तो पता चला कि प्रश्न आपका कुछ अलग दिया हुआ है। क्या देखते हैं भाई अलग आपका प्रश्न क्या है। ये सिर्फ दिया है कि जिस पर आक्रमण हो, ऐसा है किसी पर आक्रमण हो उसको हम क्या कहेंगे। ऑप्शन में बात करेंगे तो यहां पर दिया हुआ है आक्रांत कहेंगे, आयात कहेंगे, दीवाना, दीवाना कहते हैं क्या किसी को, तू है पागल मैं है दीवाना, तो दीवाना की बात यहां पर नहीं आती है। ईर्ष्या किसी से नहीं है, बातें यहां पर आक्रांत के लिए है, जिस पर आक्रमण हो आक्रांत के नाम से जाना जाता है। अगर ये चीजें आपको साफ पता चल गया होगा तो आपको कुछ करना नहीं, रिप्लाई आपको करेक्ट देना है और आगे की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन नंबर आपका अगले से मुलाकात कराएंगे, यहां पर है क्या। सिक्स नंबर है आपके कि विलोम शब्द का चयन करें, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। यहां पर संपन्न व्यक्ति, ये संपन्न दिया हुआ है, जरा इसका क्या बताना है आप सभी को, एक विलोम बता दीजिए, संपन्न का विलोम क्या होता है। अगर आप सभी को संपन्न का विलोम पता चल गया सरकार तो आप यह कह सकते हैं, आप यह कह सकते हैं कि वहां पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्या संपन्न के लिए हम विपन्न का इस्तेमाल कर सकते हैं? जी, यहां पर करेक्ट ऑप्शन आपका बी जाके बैठ जाएगा। तो संपन्न का विपन्न ही होता है, विपन्न की व्यवस्था या व्यवस्था नहीं जान पाता। आगे चलिए भाई, करेक्ट ऑप्शन मिला यहां पर और हम लोग आगे की तरफ चलेंगे। क्या है क्वेश्चन नंबर आपका सेवन नंबर, धोबी कपड़ा धोता है। धोबी जो है बेचारा कपड़े धोने का काम करता है और कोई भी धोबी हो सकता है, आपका कपड़ा धोता है तो सम्मान सम्मान तो देना पड़ेगा उसको। कपड़ा धोता है, पैसा लेता है बेचारा और उसकी कोई दोष नहीं है, लेकिन यहां पर पूछा है धोबी कपड़ा धोता है, कपड़ा, कपड़ा शब्द का लिंग क्या है? उभय लिंग है, पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है या कोई धातु है? धातु तो नहीं है, कपड़ा आपका हमेशा पुल्लिंग के ही अंतर्गत आता है। कपड़ा जो ये आप पहने हैं या आप मैं पहना हूं या आप पहने हैं, ये वो सारी चीजें जो हैं आपके किसके अंतर्गत आती हैं? हमेशा पुल्लिंग के अंतर्गत आती हैं। एक एक क्वेश्चन नोट करते हुए चलेंगे क्योंकि आपके एग्जाम में कई बार देखने को मिलता है, तो परेशानियां नहीं आनी चाहिए। क्यों? क्योंकि दिक्कत आती है भाई जब परेशानी आती है, तो मैं नहीं कभी चाहता कि आपके जीवन काल में कभी कोई परेशानी आए।
प्रैक्टिस आपको रोजाना करना है, समय समय पर करना है। अगर किसी बच्चे का हमेशा के लिए कोई हिंदी कमजोर होता है, हर एक दिन नया बच्चा जुड़ता है, सोचता है मेरा सर कमजोर है, मेरे दोस्त उस पर जोर डालना चालू करो, कहीं की कोई चीज मत पढ़ो, दुनिया की कोई बहकावे में मत आओ, सिर्फ आप कहीं से भी प्रैक्टिस करना चालू कर दो, वह प्रैक्टिस आपके लिए रामबाण साबित होने वाला है। और अगर बातें यहां पर आ गई हैं कि ज्येष्ठ का विलोम क्या होता है तो हम उसके लिए क्या कहेंगे। अगर हमको नहीं आता मान लो ज्येष्ठ का विलोम पहचानना, तो हमें तो यह पता है कि जैसा शब्द होता है, मैं आपको एक पॉइंट नोट करवा के लिखवाया था कई बार और आज भी लिखवाऊंगा कॉपी में, जरा नोट करना है कि जैसा शब्द होता है वैसा विलोम होता है। अगर तत्सम देशज तद्भव जो भी आपका ऐसा शब्द रहेगा वैसा ही उसका विलोम निकल के आ जाता है। तो हम यह कह सकते हैं कि जैसे कि यहां पर ज्येष्ठ है तो यहां पर कनिष्ठ करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगर यहां पर अनुज है तो आप कह सकते हैं अग्रज है तो आप इसे अनुज के नाम से जान सकते हैं। अनुज का मतलब पीछे और अग्रज का मतलब आगे की तरफ, आगे वाला। और यह है पूर्व है तो कहीं आप पश्चिम के नाम से इसे जानते हैं, आपको जरा सा दिक्कत नहीं होना चाहिए। अगर यहां पर कहीं भूत है तो जाहिर सी बातें है कहीं ना कहीं भविष्य की बातें की गई होंगी। अगर इतनी बातें पता चली तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नाइन दिया हुआ है, उस व्यंजन कौन सा है। उस व्यंजन की पहचान करनी है तो ये चारों ऑप्शन को कुछ किया नहीं जाता, सिर्फ इस ऑप्शन को आप ऐसा करो कि अपने मुंह से बोलने की कोशिश करो। अब जब गर्मा गर्म वायु निकलना चालू हो जाए तो समझ लो उष्ण व्यंजन है। जैसे मैं इसको नीचे से ज से चालू करूं, ज को बोला गर्म वायु नहीं निकला, भ को बोला गर्म वायु नहीं निकला, ल को बोला नहीं निकला, लेकिन जैसे ही ह को बोलने का प्रयत्न किया ह तो उसमें गर्मा गर्म वायु निकला। अरे जब दोस्त गर्मा गर्म वायु निकलना प्रारंभ हो जाए तो उसी को कहा जाता है उष्ण व्यंजन। क्या क्या हो सकता है? स, स, ये स और षटकोर के साथ साथ ये चारों क्या होते हैं आपके सभी सभी उष्ण व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। जैसा कि मैं समझ पा रहा हूं कि आप लोगों का करेक्ट ऑप्शन ह आ रहा है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि स स ह जो होता है यही आपका एक ऐसा ऑप्शन होता है जो उस व्यंजन को दर्शाता है। दस नंबर प्रश्न आपके सामने है। दस नंबर, कौन सा शब्द घर का पर्यायवाची नहीं है, मना किया हुआ है। ऐसा है साहब कि आप सभी को जो घर का पर्यायवाची होता है ना, इस घर का पर्यायवाची के लिए चीजों को मना किया हुआ है कि ऐसा हो कि घर का पर्यायवाची वो सारी चीजें होनी चाहिए, एक ऐसा हो जो इसमें से नहीं होना चाहिए। कौन है जरा पकड़ने का कोशिश करिए। यहां पर सदन की बात आती है तो घर के अंतर्गत आता है, निकेतन की बात आती है तो इन्हीं के अंतर्गत आता है, आवास कहीं दिखा हो तो यहां पर आता है, निवास कहीं हो तो इन्हीं के अंतर्गत आता है। लेकिन ऑप्शन में आपको पता है कि यहां पर दिवाकर दिया था, भानु दिया था, भास्कर दिया था, रवि दिया था। ये सारी चीजें जो होते हैं हमेशा हमेशा के लिए सूर्य को दर्शाते हैं। ये किसको दर्शाते हैं? सूर्य, जिसे आप अगर तद्भव में सूरज कहना पसंद करते हैं तो नो डाउट यह सूरज भी हो जाता है। सूर्य, दिवाकर सब इन्हीं के अंतर्गत आते हैं। ग्यारह नंबर, एक से दस तक हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं और एक से दस तक आप हम ऐसे बढ़िया क्वेश्चंस चलेंगे।
फास्ट सीरीज, अब चलेंगे तरीके वाले से। आपको पता होना चाहिए साहब कि आपके एग्जाम में 25 से 20 क्वेश्चन और यही आपका डिमांड रहने वाला है। एग्जामिनर यही डिमांड करता है कि मैं 20 से 25 क्वेश्चन ही पूछूंगा, मैं तो 60 क्वेश्चन, 50 क्वेश्चन, 40 क्वेश्चन करा देता हूं। पूछने वाला 30 पूछे तो मैं 60 कराऊंगा, अगर 20 पूछता है तो मैं 40 कराता हूं। लेकिन एक एवरेज की बात किया जाए तो मैं 50 क्वेश्चन, 60 क्वेश्चन हमेशा कराता हूं ताकि आपकी रिवीजन तगड़े से हो पाए। आपको अपने जीवन में कभी भी ये मत कहना सर हिंदी से समस्या उत्पन्न हो रही है। सही वर्तनी की पहचान करना है। अब आपको यहां पर दिया है कि सुर पड़ा रड़का दिया हुआ, सुड़का दिया हुआ भाई, सुर्प कड़का, ये क्या है? ये वही है जो आप मेरे कहते हैं कि दोस्त मल्लू होता है, मल्लू का दोस्त भाई होता है, उसी का नाम होता है सुरपड़का। रका जो है ख से खराहा वाला भाई साहब यहां पर सत्य है। ये जितने खा लगे हुए हैं सब सही है, लेकिन जो सुर्प लिखा हुआ है, जो ये सुर्प लिखा हुआ है ऐसे, ये करेक्ट माना जाएगा, बाकी ये करेक्ट नहीं है, ये करेक्ट नहीं, ये करेक्ट नहीं है। ऑप्शन की बात किया जाए सत्य एकदम कौन सा है तो ए ऑप्शन ही करेक्ट लिखा हुआ है। बारह, दिए गए शब्द की संज्ञा आपको बताना है। संज्ञा क्या होती है? ऐसा है साहब की संज्ञा वही होता है। दुनिया में अगर किसी का कोई नाम है वह संज्ञा है। आपका कोई नाम है संज्ञा, आपके पड़ोसी का कोई नाम है संज्ञा, आपके गांव का कोई नाम है तो संज्ञा है। तो चीजें कहां से निकल के आई, पता चला कि यहां पर पेट्रोल लिखा हुआ है। पेट्रोल क्या है? द्रववाचक है, भाववाचक है, व्यक्तिवाचक, द्रववाचक, समूहवाचक या समुदायवाचक। समुदायवाचक में ऐसा रहता है सर कि इसमें हमेशा चीजें सामूहिक रूप में रहती हैं, सामूहिक रूप में, सामूहिक रूप में रहती हैं, आप समूह के नाम से जान सकते हैं। द्रव चीजें वही होते हैं जो लिक्विड के फॉर्म में रहती हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं, मैं कहीं अगर तेल लिख दिया, अगर मैं सोना कहीं चांदी लिख दिया तो जरा सा परवाह दिक्कत वाली बातें नहीं है। वो सारी चीजें जो होती हैं, कोयला भी इसी के अंतर्गत आता है। कई बच्चे जातिवाचक के अंतर्गत पढ़ना पसंद करते हैं, नहीं, यह हमेशा जातिवाचक नहीं द्रववाचक होता है। तो पेट्रोल अभी आपका पानी हो गया, ये सारी चीजें जो होती हैं सब हमेशा हमेशा के लिए द्रववाचक में ही काम करती हैं। व्यक्तिवाचक क्या होता है? किसी एक के लिए विशेष होता है, या दुनिया में कोई चीज एक हो तो वह क्या कहलाता है? व्यक्तिवाचक कहलाता है। मेरा प्यारा भारत जो है यहाँ पर दुनिया में केवल एक है, पांच नहीं है। यहाँ पर उत्तर प्रदेश में एक जौनपुर जिला है भाई साहब, जौनपुर जिला क्या है? दुनिया में केवल एक है, इसलिए हम कहेंगे यह क्या है? हमेशा हमेशा के लिए व्यक्तिवाचक के अंतर्गत। गीता हो गया, पुराण हो गया, बाइबल हो गया, कुरान हो गया, दुनिया में केवल एक ही है, पांच नहीं, इसलिए हम कहेंगे यह व्यक्तिवाचक है। भाववाचक क्या होता है? जो चीज का फीलिंग किया जाता है, महसूस किया जाता है, जवानी हो गया, लड़पन हो गया, बचपन हो गया, क्रोध हो गया, प्रेम हो गया, वो सारी चीजें जो आंख से दिखाई नहीं देती, केवल नाम होता है। और सर अगर बात किया जाए कौन सा करेक्ट ऑप्शन था, तो केवल यहां पर सी करेक्ट ऑप्शन था। आगे की तरफ चलेंगे, तेरह क्वेश्चन आपका सामने है।
देखिएगा तेरह नंबर क्या है कि आपको दिया है कि मध्यम पुरुष सर्वनाम से वाक्य पूर्ण कीजिए, मध्यम से होना चाहिए। अब हमें तो ये पता चला जो ये पुरुषवाचक यहां से निकल के आता है, इसके पार्ट की बात किया जाए तो तीन पार्ट निकल के आता है। कौन कौन है वो तीन पार्ट? आपको पता है कि एक उत्तम पुरुष होता है और एक मध्यम पुरुष होता है, तीसरा आपका अन्य पुरुष के नाम से जानते हैं। इस तीनों की बात क्यों जरूरत क्या पड़ गई? तो यही जरूरत पड़ गई कि इसमें पूछा हुआ है सिर्फ मध्यम, तो हम बातें सिर्फ करेंगे मध्यम के लिए। अगर मैं इसमें लिख दूं तुम बड़े प्यारे लगते हो, या तू बड़े प्यारे लगते हो, या तुम बड़े प्यारे लगते हो, या आप बड़े अच्छे हो, तो वो सारी चीजें किसमें काम करती हैं? ये मध्यम के अंडर में काम करती हैं। और जब मध्यम के अंडर में काम करेंगे तो उस तो कभी हो ही नहीं सकता, मुझ तभी होगा नहीं, हम की बातें कभी आती ही नहीं, इसलिए हम करेक्ट ऑप्शन आपके बी की तरफ ले जाएंगे। चौदह, आज मैं स्पेस दिया हुआ है और स्पेस के आगे कुछ बात कह रहा है, साहब देखते हैं बात क्या है आगे का। आगे का बात है कि कमीज पहनूंगा, कमीज पहनूंगा रिक्त स्थान के लिए उचित गुणवाचक संज्ञा के बारे में बात किया हुआ है। विशेषण, गुणवाचक संज्ञा ने गुणवाचक विशेषण है यहाँ पर। अब विशेषण की बात आती है तो आपको पता होना चाहिए चार प्रकार का होता है, गुणवाचक, संख्यावाचक, परिमाणवाचक और सार्वनामिक वाचक। अब बात कहेंगे कि साहब ऐसा है, ये मुझे बताओ कि इसकी जरूरत कहाँ है। जरूरत सिर्फ यही है कि जो गुणवाचक उसमें से पहला निकल के आता है, जो आपका गुणवाचक ये पहला निकल के आता है, इसमें आपका रंग की बात करता है, स्वाद की बात करता है, आपका आकार की बात करे, कुछ भी बातें करे भाई साहब, हमेशा उस यही इसी में आता है। अगर मैं ये व्हाइट शर्ट पहना हूं तो यह मेरा गुण है, मैं अमीर हूं तो यह मेरा गुण है, मैं गरीब हूं तो यह मेरा गुण है, मैं बुद्धिमान हूं या मंद बुद्धि हूं तब भी मेरा एक गुण है। तो यह गुण होता है हर एक चीज का। तो इसमें काला जो है ना वह एक गुण है कि वो बेचारा कमीज जो पहना हुआ है वो काला पहना हुआ है, जो काला है एक गुण है। पंद्रह है आपके सामने, क्या पंद्रह का भी रिप्लाई अच्छे से दिया जा सकता है? जी कैसे? निम्नलिखित प्रश्न से चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो शुद्ध वाक्य को सबसे अच्छा विकल्प देता है। तुम्हारे नाम को हम भूल नहीं पाएंगे, सबसे अच्छा पूछा हुआ है। सबसे अच्छा क्या होगा भाई साहब? यहां पर किसी प्रकार का गलती नहीं करना है। तो आगे देखेंगे कि हम नहीं पाएंगे भूला, वाह भाई वाह, हो सकता है किसी को भूला होगा बच्चा। तुम्हारा नाम हमको भूल नहीं पाएगा, वाह, विवाह हो चुका है तो बातें तो बन सकती हैं। तुम्हारा नाम को हम, तुम्हारा नहीं तुम्हारे नाम को भाई साहब करेक्ट ऑप्शन होने वाला है। हमें तो चाहिए अच्छा विकल्प।
सोलह नंबर है कि एक करे, करेला है, एक तो करेला है, देखते हैं क्या स्पेस में लोकोक्ति है ये करेला वाला कि दूजा मजा लिया। आप भी तो मजा लेते होंगे हर ना कहीं। दूजा पेड़ पे चढ़ा, ऐसा कोई पेड़ है और पेड़ पर वह चढ़ गया फटाक से। दूजा पेड़ पर भला, दूजा नीम पर चढ़ा, ये क्या है आपका? ये तो आपका हमेशा के लिए है। आप कहेंगे क्या होता है ऐसा? तो ऐसा है कि बुरे की संगति जो होती है ना, बुरे और बुरे में संगति। चलिए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। यही आपका करेक्ट ऑप्शन था, डी पे दर्शाया गया था। सत्रह नंबर है, सत्रह पे खतरा हो जाता है। ये आपको मैं कई बार बताता रहा हूं कि साहब कैसा है, सत्रह पे खतरा होना तय हो जाता है। जरा पढ़ने की कोशिश करते हैं एक बार, क्या है सकरम, ये अकरम हो सकता है, सकरम हो सकता है, मनोज हो सकता है, राहुल हो सकता है, राम हो सकता है, वो तमाम नाम हो सकता है जो आप सभी को दोस्त पता होता है। और इसमें तो आपको सकरम ने रोटी खाई वाक्य में कारक पूछा हुआ है। अब कारक क्या है? कारक वही होता है, आपको कुछ करना नहीं है, उसकी कुछ पहचान होती है, महज दो सेकंड के अंदर भी पहचाना जा सकता है। अपादान में से लगा रहता है, अलगाव की बात करता है, कर्ता के साथ ने लगा रहता है, संबंध के साथ काके की नाने नी रारे री लगा होता है, करण के साथ से लगा होता है, लेकिन बात किया जाता है साधन की। तो हमें क्या चाहिए, न तो हमें से मिला, न यहां पर हमें से मिला, यहां पर तो ने दिया हुआ था। इसमें का है ये भी नहीं हो सकता, अपादान में से है, राइट ऑप्शन आपका बी सही है। क्यों? इसलिए सही है कि कर्ता ने यानी कि सकरम ने रोटी खाई, तो हम कह सकते हैं बी ऑप्शन करेक्ट है, करेक्ट है भाई। आगे की तरफ चलते हैं। अट्ठारह, अट्ठारह का प्रश्न आपके देखते हैं क्या कह रहा है कि निम्न विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्द का पर्यायवाची शब्द मना किया है, नहीं है, ये आपको मना किया है, नहीं होना चाहिए। अब क्या है कि यहां पर दिया है सिंह, सिंह दिया हुआ है, तो आप सोचिए जरा सिंह का पर्यायवाची क्या क्या हो सकता है, और जो बचा वही नहीं हो सकता है, और मना भी किया था आप लोगों के बीच में नहीं होना चाहिए। व्याघ्र की बात किया जाए तो यह आपके सिंह के पर्यायवाची होते हैं। केसरी आपकी केसी की क्यों ना बात करें, यह आपका क्या होता है, हमेशा के लिए पर्यायवाची के ही अंतर्गत आते हैं। किसके? आपके सिंह साहब वाले सिंह के। शार्दुल की बातें आती हैं, इन्हीं की आती है, लेकिन एक चीज आपको पता होना चाहिए कि खग जाने खग की भाषा, पक्षी जाने पक्षी की भाषा। पखेरू की अगर बात कहीं गलती से आ गई तो यह पखेरू जो बेचारी होती है, पखेरू भी इसी के अंतर्गत काम करती है। बिहग पक्षी वाला होता है। बाकी ऑप्शन सब इनकरेक्ट करेक्ट थे, यही गलत था और यही आप सभी से पूछा हुआ था।
उन्नीस नंबर, निम्नलिखित प्रश्न से चार विकल्प में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्द का बहुवचन बहुवचन रूप का सबसे अच्छा विकल्प है। इसका अब हमें पहचानना क्या है, बहुविकल्प मतलब विकल्प अच्छा होना चाहिए किसका, बहुवचन का। यहां पर आप सभी के बीच में गुरु को दर्शाया गया है, तो हम कह सकते हैं गुरु होगा, गुरु होगा, गुरुएं होगा या गुरुजन होगा। तो कहते हैं सर अच्छा है, ऐसा है ना कि जो गुरु होते हैं उनको अगर बहुवचन में परिवर्तन करना होता है तो कहते हैं वहां बहुत सारे गुरुजन को मेरा दिल से आभार और मैं प्रणाम करता हूं। तो ये आपका कहां से निकल के आता है, या आपका वहीं से निकल के आता है जहां से आप लोग सोचते हैं दिन रात। यही है गुरुजन। बीस नंबर है रेखांकित। कहां है भाई रेखांकित? हम तो रेखांकित पे जाएंगे, इस पे जाएंगे, तो पूरा पढ़ने की आवश्यकता है जी। क्या कहता है रेखांकित लिंग में बदलकर, रेखांकित पद का लिंग बदलकर वाक्य को पुनः लिखिए। तो ससुर का विलोम नहीं पूछा है, इसका अगर लिंग परिवर्तन किया जाए तो यह स्त्री लिंग में पुल्लिंग बनाना होगा तो क्या बनेगा? तो हम कहेंगे भाई अगर कहीं ससुर जी हैं तो कहीं न कहीं सास होंगे, अगर सास स्त्रीलिंग है तो ससुर अपने आप पुल्लिंग रहा होगा। तो हम कहेंगे भाई साहब बहू तो कभी नहीं होगा, सास घर पर नहीं है, ये करेक्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमें तो अपना परिवर्तन करना था लिंग के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, यहां पर दिया हुआ है इक्कीस नंबर। क्या इक्कीस को आसानी से पढ़ा जा सकता है? जी, इसलिए पढ़ा जा सकता है साहब क्यों, यहां पर दिया है कि दूध शब्द के निम्न में से आप सभी को पर्यायवाची बता, निम्न में से पर्यायवाची है। अब मना नहीं किया हुआ है, साफ साफ पूछा हुआ है कि पर्यायवाची एक्चुअली में होता क्या है। तो दूध की जब बात किया हुआ है तो दूध के लिए हम वो चीजों को याद करेंगे, जैसे अगर मैं दूध के लिए केवल आप सभी के बीच में क्षीर का इस्तेमाल कर दूं, आप कहेंगे सर ये क्षीर क्या होता है? तो क्षीर का अगर मैं इस्तेमाल कर दूं, गो रस की बात कर दूं, चाहे मैं यहां पर स्वयं दूध की बात कर दूं, इंग्लिश में आप जिसे मिल्क नाम से जानते हैं, तो हम कह सकते हैं गोरस भी होता है। किसका काम करता है? दूध का ही काम करता है। बाईस नंबर है, अरे तुम यह काम यह क्या कर बैठे, यह आपसे क्या पूछा हुआ है, एक अंडरलाइन लगा दिया है क्या के बीच में ऐसा छोटा सा, इसका मतलब, इसका मतलब सिर्फ इतना है सर कि आपको रेखांकित शब्द, यही है रेखांकित शब्द इस प्रकार का सर्वनाम है या किस प्रकार का सर्वनाम है, संबंध में आपको पता है। जो और सो की बातें यहीं से उत्पन्न होती हैं, जो और सो की बातें इसमें आती हैं, तो इसमें तो हमें क्या था ये तो हो ही नहीं सकता। अनिश्चय में चीजें आपके फिक्स रहती हैं, जैसे कि वह यह, अनिश्चय में चीजें नो फिक्स रहती हैं।
जैसे कि नो फिक्स रहती हैं भाई साहब, नो फिक्स रहती हैं। आप कहेंगे नो फिक्स का मतलब, जैसे मैं कहूं कि कुछ लोग आए थे तो कुछ का मतलब पता नहीं है, और जब नॉलेज ना हो तो हम कहते हैं अनिश्चय है। प्रश्नवाचक में चीजों को प्रश्न लगा के पूछा जाता है, जरा सा देखो प्रश्न लगाया है क्या, हाँ प्रश्न लगाया है। निजवाचक में स्वयं के लिए बातें की जाती हैं, कंडीशन यहां पर नहीं था इसलिए सब गलत ऑप्शन था, सी आपका आपका ऑप्शन सही है। फिर अगला क्वेश्चन है आपको कि निम्न में से आपको एक वचन शब्द, एक वचन शब्द का चयन कीजिए। राज्यपाल दिया है, गुरुजी दिया है और नदी दिया हुआ है, प्रधानाचार्य दिया है। देखो सर ऐसा है कि आपको ये गुरुजी हो गए, राज्यपाल हो गया या फिर प्रधानाचार्य क्यों ना हो गया, आपका हस्ताक्षर क्यों ना लिख दिया जाए गलती से कहीं, हस्ताक्षर अगर कहीं गलती से लिख दिया जाए, समाचार अगर कहीं गलती से लिख दिया जाए, समाचार लिख दिया जाए, वो सारी चीजें होती हैं जो आपके दर्शाते हैं बहुवचन को। हमें सिर्फ चाहिए क्या, हमें तो सिर्फ वही चाहिए जो आपके एक वचन में काम करता हो। तो नदी केवल एक वचन में ही काम करता है, बहुवचन के अंतर्गत आता नहीं, तो हम कह सकते हैं आसानी पूर्वक ये ऑप्शन आपका सी करेक्ट है, सी करेक्ट है। और हम चलेंगे 24 की तरफ। 24 को आप लोग पढ़ने का प्रयास करिए और रिप्लाई बढ़िया दीजिए। किसी बच्चे को ना सोचता है कि सर नया बच्चा हूं मैं कैसे पढ़ूं, आपको अपने कमेंट को अपने आसानी से देते चलना है। मैं आपसे बातें इसलिए नहीं कर पा रहा हूं दोस्त, क्यों? क्योंकि मुझे भी मजबूरी है। मजबूरी ये है कि मुझे कुछ सिखाना है, 25 क्वेश्चन करके काम नहीं चलने वाला आपके एग्जाम में। प्रैक्टिस 50-60 का करा दूं ताकि मैं ये सोचता हूं कि वहां पर जाने के बाद आपको उसका बेनिफिट हो सके, उसका कुछ रिजल्ट आपको मिल सके। नहीं तो मैं भी आसानी से चलता हूं, 25 क्वेश्चन करा के मैं भी चलता, भैया राम राम चलते हैं घर पे, मुलाकात होगी कल 5 बजे। क्या मतलब, कोई रिजल्ट नहीं आता। चलिए ठीक है, बातें जहां पर बातें हैं वहां पर बात को छोड़ते हैं। और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों का रिप्लाई बहुत अच्छे से आ रहा है। आप अपना रोजाना समय 5 बजे जुड़कर हर वो चीजों को करा करो। 5 बजे ये क्लास लाइव चलती है, तो ये 5 बजे ही जुड़ जुड़ के अपना वो सारा काम कर लिया करो, चाहे वो बारात में गए हो, चाहे लड्डू खाने गए हो, चाहे घूमने गए हो, 5 बजे वाला क्लास मिस नहीं होनी चाहिए। वो सब्जेक्ट है जो सिलेक्शन के करीब ले जाता है, तो इससे आपको गलती नहीं करना है। यही पश्चाताप बाद में कराता है साहब। प्रत्यक्ष दिया हुआ है, प्रत्यक्ष शब्द का विलोम क्या होगा, ये विलोम पूछा हुआ है। यहां पर आक्रोश दिया, निष्पक्ष दिया, विपक्ष दिया। अगर कहीं पक्ष होता है तो कहीं विपक्ष होता है, ये आपको पता है। अगर कहीं पक्ष होता है तो कहीं विपक्ष होता है, ये करेक्ट ऑप्शन है। प्रत्यक्ष के लिए परोक्ष करेक्ट ऑप्शन होता है। गलती आप सभी को उतना ही करना है जिससे आपका काम चले, जिससे आपका बस केवल काम चल जाए। और ये आपकी क्लास है, आपके ऐप पर चल रही है, ये आपको पता होना चाहिए। CRPF को कोई बच्चा टारगेट किया हुआ है तो वो हर एक बच्चा मुझे मालूम है टारगेट किया हुआ है, हिंदुस्तान के हर एक कोने में लड़का पड़ा हुआ है जो सर CRPF की जॉब लेना चाहता है। मेरे दोस्त अगर जॉब लेना है तो ये आपको टारगेट करना पड़ेगा। मात्र 250 ये सब सारी चीजें सिखाई गई है आपके ऐप पर।
यहां पर देखिए 25 नंबर है कि रक्ति रक्तिमा शब्द में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है। प्रत्यय का ना आप लोग कई बार देखा हूं कि परिभाषा पढ़ने के चक्कर में रहते हैं, महज दो सेकंड के अंदर भी पता लगाया जा सकता है, महज दो सेकंड के अंदर भी पता लगाया जा सकता है एक्चुअली में प्रत्यय एक्चुअली है अथवा नहीं। कैसे? प्रत्यय की पहचान करने के लिए मैं आपको यही जुगाड़ शुरू से ही बताता चला आया हूं कि कुछ करना नहीं रहता, मूल शब्द की पहचान करनी होती है और पीछे की चीजें जो बच जाती हैं उसे उतार लिया जाता है और जैसे ही उतारा जाता है वह क्या कहलाता है? प्रत्यय कहलाता है। क्या बात यहीं समाप्त हुई? जी यहीं पर समाप्त हुई है। क्यों यहां पर दिया है हमें मालूम है, रक्त जो होता है वह आपका मूल शब्द है, यह आपका मूल शब्द है और पीछे का जो बचा है उतार लीजिए। मैं बोलूंगा क्या बचा है तो आप कहेंगे मां बचा है उतार लो, मैं बोलूंगा जी मां को उतार लीजिए। लेकिन जरा चेक करना कि की में रक्ति में ती में कौन सी मात्रा लगी है, छोटे ई की मात्रा लगी है साहब बड़े ई की मात्रा लगी है। तो आप कहेंगे नहीं नहीं इसमें ऐसा है कि छोटे ई की मात्रा लगी है, तो यहां पर छोटे ई की मात्रा को ऐसे दर्शा दीजिए, अगर ऑप्शन में कहीं नजर आ रहा होगा तो सही है। तो यहां पर आपका सी पर छुपा था। 26 नंबर है कि सेना के रहने वाले का स्थान, सेना के रहने का स्थान या वाक्यांश के लिए आपके एक शब्द पूछा जाता है। अगर आप ना सेना की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाता है। क्यों? क्योंकि ये कई बार रिपीट देखा गया है और साथ साथ उसको भी लगता है कि चलो पूछ लिया जाए, बच्चों को आता भी है कि बस सेना की तैयारी कर रहे हैं, तो ये प्रश्न देता है। तो यहाँ पर चौहदी दिया हुआ, छात्रावास दिया, जहां छात्रावास भाई साहब आपको नहीं रहना, हॉस्टल में वाला काम नहीं करना। यहाँ पर सेना की बात हुई है, छावनी आपका करेक्ट ऑप्शन है। 27 नंबर आपके सामने है कि भूतकाल के भेद होते हैं। जरा इस भूतकाल को खोजो भाई कि भूतकाल के कुछ भेद होते हैं क्या? जी भूतकाल के ना एक्चुअली में क्या है, उसके कुछ भेद या कुछ पार्ट होते हैं। जैसे आपको बताया था कि मैं इस काल को क्या होता है, काल के तीन पार्ट होते हैं। एक तो आपका वही होता है कि जो भूतकाल मतलब बीता हुआ, वर्तमान मतलब चल रहा हुआ, भविष्य का मतलब आगे चलेगा। ये वो सारी चीजें हैं जो आपके भूतकाल नहीं केवल काल के भेद होते हैं। लेकिन यहां पर बात साहब यह कर लिया हुआ है कि जो भूतकाल होता है इसके कुछ भेद होते हैं, जी होते हैं। जरा मैं लिखने का प्रयास कर रहा हूं, आप समझने का प्रयास करिएगा, आप समझने का प्रयास करिएगा। अगर मैं यहां पर सामान्य लिख दूं, एक तो मैं सामान्य भूतकाल लिख दूं तो आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए। माना कि आपके पास रिप्लाई बड़ा तरीके, तरीके से आ रहा होगा, यहां पर आप चीजों को जानते भी रहिए। एक होता है आपका आसन के अंतर्गत आता है, एक आपकी बेचारी होती है पूर्ण का होती है, एक उसी के पड़ोसी होते अपूर्ण के नाम से भी जाना जाता है। और जैसे ही आता है तो एक बोलता है मैं संदिग्ध के अंतर्गत आता हूं, जो कंफ्यूज करके ही छोड़ता हूं सभी बच्चों को। और एक होता है आपका प्यारा सा हेतु, हेतु मद जो ये होता है या आपका भूतकाल के अंतर्गत आता है। और कोई होता है क्या? जी नहीं, इसके अलावा कुछ होता ही नहीं। काउंट करिए, अगर कुछ मिल गया तो ठीक है, नहीं मिला तो गलत है। तो आपका यहाँ समान हो गया, आसन हो गया, पूर्ण हो गया, अपूर्ण हो गया, यहाँ संदिग्ध हो गया, हेतु मद, ये तीन तीन छह, तो ऑप्शन आपका छह करेक्ट है। मुझे पता था आप लोगों का छह आ रहा है, कुछ बच्चों का पांच। भाई साहब पांच वाले गलत हो, इसलिए आप गलत हो क्योंकि छह ही होता है भूतकाल के अंतर्गत। नेक्स्ट है अट्ठाईस नंबर, मैंने केला खाया। ऐसा है कि मैं केला खाया, मैं आम खाया, आम का समय चल रहा है तो आप आम खाए होंगे, लेकिन सेब तो हमेशा खाते रहते हैं, केला हमेशा खाते रहते हैं, तो वो सारी चीजों पे बात करेंगे तब जब पहले यहाँ पे देखते हैं मैंने केला खाया, वाक्य में आपको भूतकाल पूछा हुआ है। अब भूतकाल तो ये बताना है कि कौन सा भूत है, ये भूत है, आसन, समान, पूर्ण, अपूर्ण भूत है, कौन सा भूत है। तो उसने जब मैंने केला खाया है तो केला खा चुका है, और खा चुका है तो वह आसन के अंतर्गत आया। अब जाके आराम से सोएगा भाई साहब, गलतियां आपका वो नहीं करने वाला, गलतियां वो नहीं करने वाला, अब जाके खा पी के सोएगा। क्या है उनतीस नंबर, ट्वेंटी नाइन है। ट्वेंटी नाइन को देखिएगा जरा ध्यान से, क्या करा है कि तुमने गाया होगा, ऐसा है तुमने गाया होगा। शादी विवाह का समय चल रहा था, वहां पर हमेशा तमाम प्रकार के नाच और गायक आए हुए थे, नाच करने वाले, गाना गाने वाले आए थे। तो इसका मन था आज मल्लू का कि मैं भी थोड़ा सा गा लूं। तो मैं वो मल्लू घर पे गया और बोला कि भाई साहब आज मैंने गाना गाया था। हाँ, तो किसी बच्चे ने कहा कि हाँ तो गाया होगा। कंफ्यूज भाई साहब तुमने गाया होगा, मुझे पता नहीं है, लेकिन तुमने कह रहे हो तो मैं मान सकता हूं कि तुमने गाया होगा। तो वह संदिग्ध के अंतर्गत आ रहा है, पूर्ण नहीं काम कर रहा है, पूर्ण भूतकाल नहीं, हेतु मत के अंतर्गत वो सारी चीजें नहीं आ रही हैं। तीस नंबर आपका प्रश्न आपके सामने आया हुआ है, तीस को ध्यान से देखिएगा। आप तीस को क्या करना है, कैसे करना है। उधो का लेना न माधो का देना, कहावत है, इसका अर्थ क्या होगा? लेन देन में साफ रहना। हाँ भाई साहब, लेन देन है एकदम साफ साफ बात होनी चाहिए। भक्ति भाव से दूर रहना, अपने काम से काम रखना, हिसाब साफ रखना, साफ रखना। गलती है, हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता। हमारा हिसाब किताब एकदम साफ है भाई साहब, जो बातें हैं बातें हैं, और उसके अंतर्गत कुछ ऑप्शन पे जाएंगे। मुझे मालूम है कुछ बच्चे यहां जाना पसंद करेंगे, कुछ बच्चे यहां पर भी जाना पसंद करेंगे। तो आपको तो यह बताना है कि आपको जाना कहां है। अपने काम से काम रखना, हाँ भाई साहब दुनिया गई तेल लेने, ये आप लोग कहते हैं, तो वही है, अपने काम से काम रखना, उधो का लेना न माधो का देना। ये इसलिए बता दिया, कई दोस्त ऐसे भाई बहन कहते हैं कि भाई साहब मुझे मतलब नहीं है किसी से, तो वही है आपका कहावत।
अवांछित संवाद आपको दिया है, अवांछित संवाद दिया हुआ है का अर्थ आपको बताना है के लिए उपर्युक्त मुहावरा है। ये बताना है कि अवांछित जो आपका संवाद है इसका कोई ना कोई एक मुहावरा है, सिर छप खपाना या सिर खाना। देखो सिर खाना ही कहते हैं, अगर सिर कोई खा रहा है, खाने का मतलब कोई परेशान कर दिया, भाई सिर सिर मत खाओ, ज्यादा मेरा सिर मत खाओ, मैं एक्चुअली मैं वैसे ही परेशान हूं, तो उसे कहते हैं अवांछित संवाद कहते हैं। सिर खाना करेक्ट ऑप्शन हो जाता है। इकतीस का यहां पर बी करेक्ट ऑप्शन दे जाएगा। बत्तीस, क्या बत्तीस को भी सोचा समझा जा सकता है रिप्लाई देते समय? जी देखते हैं क्या है। दिखावा कुछ और, हम्म हम्म दिखावा कुछ और, दिखावा कुछ और, यहां पर देख दिखावा कुछ और गुण कुछ भी नहीं का अर्थ क्या होगा प्रकट करने के लिए आपको सर्वोचित लोकोक्ति है। नौ सौ चूहे खा के बिल्ली हज को चली, ढोल के अंदर पोल, कहेंगे नाच न जाने आंगन टेढ़ा, अधजल गगरी छलकत जाए, जे बूझे आधा खाए। तो बताइए भाई क्या करेंगे करेक्ट ऑप्शन। देखिए आपका ना कुछ ज्यादा है नहीं, आपको मन तो फ्रेश है, आपका मन एकदम फ्रेश है, लेकिन कहते हैं भाई साहब देखो भाई ऐसा है, मुझे किसी से मतलब है नहीं, आप जो भी कहो। तो आप कह सकते हैं ढोल के अंदर भाई साहब पोल है, ढोल जो है उसके अंदर पोल है, दिखावा कुछ और है, गुण कुछ भी नहीं, तो कहते हैं ढोल के अंदर पोल है। तैंतीस नंबर है कि मिलावट शब्द में प्रत्यय क्या है। आप सभी देखो प्रत्यय की पहचान करने बताया था, प्रत्यय की पहचान किस प्रकार से की जा सकती है ये आपसे संपर्क किया था। अब बातें साहब इतने ही सीमित हो जाती, इतना ही समाप्त हो जाती तो अच्छा रहता। बात तो यहां पर आ गई है आपके की कि प्रत्यय की पहचान कैसे किया जाए। प्रत्यय की पहचान करने के लिए मैं आपको बताया वही काम करना है जो मैं बताया कि मूल शब्द की पहचान करनी है और पीछे की चीजों को उतार लेना है। क्या कहलाता है? प्रत्यय कहलाता है। इससे आसान ना आपको कहीं नहीं है। देखिए आप प्रैक्टिस अगर कर रहे हैं तो आपको चीजें पता रहेंगी, अगर आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, प्रैक्टिस से अलग हैं, तो गलतियां चांसेस हैं आपसे होने की। लेकिन ये गलती नहीं होने दूंगा। कैसे? मिलावट दिया हुआ है तो हम कहते हैं भाई साहब ऐसा है ना, ये मिलावट जो मैं मिल मिल आपका क्या है भाई साहब, मूल बन जाता है, या मिला का ये कोई फर्क नहीं पड़ता। आप कहेंगे पीछे का उतार दूं, मैं बोलूंगा हाँ वट को उतार दो। अगर जरा चेक करना इस ला में आ की मात्रा लगी है या ई की मात्रा लगी है या बड़ा आ का लगा है, तो आप कहेंगे सर इसमें आ की मात्रा लगा है, तो यहां पर आ लिखा जा सकता है और नजर से नजर मिलाने पे ये आवट कहीं नजर आ रहा होगा तो सही है।
चौंतीस, जलाशय का पर्यायवाची है। अब आपको तो यह बताना है कि जलाशय का पर्यायवाची क्या होता है। अगर मैं तालाब लिख दूं कहीं, अगर जैसे आप कहते हैं तालाब जरा लिख के दिखाओ गुरुजी, तो अगर मैं यहां पर आ, चलो तालाब पहले लिख दिया, तालाब अगर मेरी इच्छा है लिखने के लिख दिया। अगर आप कहेंगे कुछ और लिख दो, सरोवर भी लिखा जा सकता है, और अगर पोखर भी जानते हैं आप लोग, पोखरा जिसे कहते हैं, पोखर भी लिखा जा सकता है। और अगर ये जब लिखा जा सकता है, इनका दोस्त होता है पद्माकर होता है, रत्नाकर नहीं है साहब, पद्माकर करेक्ट ऑप्शन हो जाता है यहां पर। तो हम कहेंगे आपका जलाशय के लिए सी करेक्ट ऑप्शन पद्माकर ही होगा। नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका चौंतीस के बाद पैंतीस नंबर का हिसाब किताब देखते हैं भाई, कुछ अलग है या फिर सिर्फ ऐसा ही है, जरा इसमें देखने का प्रयास करते हैं। पैंतीस नंबर आपको दिया हुआ है, पैंतीस का क्या मतलब है देखते हैं। रिक्त स्थान भरने के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। स्पेस दिया हुआ है कि खाना तैयार करती है भैया, लड़की, बहू या बहुएं। आपको बताया बहू के लिए बहुवचन भाई साहब, परिवर्तन होते ही बहुएं कहलाता है। तो बहुएं जो हैं सभी लोग वहां पर हैं, शादी विवाह का समय चल रहा है, तो क्या कर रही हैं, खाना तैयार करती हैं। तो भैया लड़की तैयार करती है, बहुएं तैयार करती हैं, लड़का तैयार करता है, आप क्या कहेंगे? तो कहते हैं कि बहुएं जो होती हैं वही एकदम हिसाब किताब से खाना को तैयार कर रही हैं। दिए गए शब्द छत्तीस है कि दिए गए वाक्य में रेखांकित अंश को, अब रेखांकित कौन है, यही है, अंश को प्रस्थापित या फिर प्रतिस्थापित भी कर सकते हो, करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। इस गीत की दो चार लड़ियां सुना दो। अब वहां पर बताइए क्या होगा, कड़ियां सुना दो कि झड़ियां सुना दो कि छंद सुना दो कि गाना सुना दो। तो कहते हैं कैसा है, समय समय की बात है, आज शादी परसों तो शादी है भाई पड़ोसन का, आज हम लोग जुटे हुए हैं, और जब जुटे हुए हैं तो क्या करो, दो चार कड़ियां ही सुना दो। किसका, उस आपके गीत का। तो इस गीत की दो चार कड़ियां सुना दो भाई साहब, यहां पर ये गलत हो जाता है, ऑप्शन वहां पर उठ के वो चला जाएगा। कौन चला जाएगा, आपका दोस्त, ए ऑप्शन। सैंतीस है। अब सैंतीस क्या है जरा देखते हैं। घर में कुछ भी नहीं है, घर में आपके या किसी के कुछ भी नहीं है। यहां इस वाक्य में इस पर, आप में इस वाक्य में इस प्रकार का सर्वनाम है, या किस प्रकार का होना चाहिए, इस प्रकार किस प्रकार का होना चाहिए।
सर्वनाम है। आपको घर में कुछ भी नहीं है। देखिए ऐसा है, पुरुषवाचक के कितने भेद बताया था कि तीन भेद बताया था आप लोगों को, तीन भेद बताया था, उत्तम पुरुष, उत्तम, मध्यम और ये बताया था अन्य, ये आपको बताया था। कंडीशन इसमें नहीं है, हमें तो चाहिए कुछ, और कुछ का काम इसमें नहीं होता, ये तो यहां से छुट्टी मिल गई। प्रश्नवाचक में चीजों को प्रश्न लगा के पूछा जाता है क्या, ऐसा जवाब नहीं है, इसलिए हम कहेंगे गलत है। निजवाचक के लिए आपको पता है स्वयं के लिए बातें की जाती हैं, जैसे आपसे मैं कहूं जरा वहां चलोगे, चलो मैं स्वयं आ जाऊंगा, तो ये तो आपका निजवाचक हो जाता है। तो आप कहते हैं अनिश्चय इसलिए करेक्ट होगा कि कोई की बात करे, चाहे यहां पर कोई लिख दे, चाहे यहां पर आप सभी के बीच में कुछ भी लिख दे, तब भी कौन सा काम करता है, ये ऑप्शन काम करता है। यहां पर कुछ लिखा हुआ था, करेक्ट ऑप्शन है। अड़तीस है कि यह एक प्राचीन, स्पेस नहीं दिया हुआ है, आप सभी को अंडरलाइन किया हुआ है, जरा देखिए प्राचीन को अंडरलाइन किया है या नहीं किया है। देखिए आप लोगों का तरीके से आंसर आ रहा है ये तो मुझे पता है, लेकिन लास्ट में कमेंट में भी बताना होता है कि एक्चुअली में सर इतने से इतना गलत हुआ है और इतने से इतना जाके मेरा सही हुआ है, यह आपको पता होना चाहिए। प्राचीन सभी में अंडरलाइन दिया है। मंदिर वाक्य का रेखांकित शब्द किस प्रकार का विशेषण है, वही बातें आती हैं। जरा आप सोचो कि यह कोई प्राचीन को नापा तौला जा सकता है, तो आप कहेंगे सर जहां माप और तौल की बात आती है, जैसे दो किलो सेब, तब वह माप तौल की बात आती है तो आपका परिमाण में काम करता है, प्राचीन को कभी मापा तौला नहीं जाए। सर्वनामी क्या होता है, वही जब सर्वनाम आप पढ़ते हैं संज्ञा के पहले ही प्रयुक्त किया जाता है, ऐसा कंडीशन अप्लाई नहीं हो रहा है इसके साथ, इसलिए यह गलत है। क्या प्राचीन कोई संख्या है? आप कहेंगे नहीं संख्या तो नहीं है, तो इसका एक गुण है, इसका एक गुण है कि यह एक प्राचीन है, मंदिर है। उनतालीस से दिए गए शब्दों में एक शब्द का तत्सम, एक शब्द आपको एक शब्द तत्सम है उन्हें आप चिन्हित कीजिए। मैं बताया था किसी के ऊपर चंद्रबिंदी अगर लग जाता है तो हमेशा के लिए तद्भव काम करता है, हमेशा के लिए तद्भव काम करता है। चंद्रबिंदी अगर जिसके ऊपर लगा है उसको पहले ही काट दीजिए, क्योंकि हमें चाहिए क्या, तत्सम, हमें तो तत्सम चाहिए, तो चंद्रबिंदी लगा है तद्भव है। गेहूं, गोधूम इसका तत्सम होता है, अगर गोधूम दिया होता तो करेक्ट हो जाता। यहां पर दिया है पत्थर दिया हुआ है, ये भी आपका तद्भव का काम कर रहा है, प्रस्तर होता तो काम चल जाता। गोबर दिया हुआ है, तद्भव का काम कर रहा है, फल करेक्ट ऑप्शन हो जाता है जो तत्सम को दर्शा रहा है, जो आप सभी के बीच में तत्सम को दर्शाने का काम कर रहा है फल। और हम आपके 40 नंबर प्रश्न पे हैं। अब चाहते तो क्या किया जाता, इस 40 को यहीं पर सीमित कर दिया जाता। नहीं दोस्त, ऐसा करना ही नहीं है। क्यों? क्योंकि वो सारे क्वेश्चन कराना है जो आपके एग्जाम से संबंधित होते हैं। और बात किया जाए प्रैक्टिस मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए प्रैक्टिस आपका रोजाना कर, समय समय पे 5 बजे कराता रहता हूं।
तो यहां पर हम बात करते हैं अगला क्या है कि निम्नलिखित आप सभी का प्रश्न से चार विकल्पों से उस विकल्प का चयन करें जो क्रिया के भेद वाला सही विकल्प दर्शाता है। साहब, नौकर, मोहन, रोहन, कुछ भी आ सकता है। साहब नौकर से सफाई करवाता है। जो साहब है ना, ये साहब, ये जो थोड़ा सा साहब अपने आप को बने हुए हैं, ये भाई साहब ये बेचारा नौकर है, इससे सफाई करवाते हैं। और जब भी आपको ऐसा कंडीशन दे तो मैं आपको कई बार बताया हूं कि जहां पर आप सभी को ऑर्डर की बात आए, या आप कह सकते हैं कहीं भी अगर आप सभी को ना अगर ऑर्डर दिया जाए या आपसे कहा जाए कार्य दूसरे से कराया जाए, आप अगर नवाबगिरी करो, राजा का रोल निभाओ, तो वह सारी चीजें प्रेरणार्थक कहलाते हैं। अगर मैं कहूं इन सभी को भूखे को खाना खिलाओ तो मैं ऑर्डर दे दिया, और जब मैं ऑर्डर देने का काम करता हूं तो सारी चीजें प्रेरणार्थक कहलाती हैं। अगर आपके परिभाषा लिखने की इच्छा है, सर मुझे परिभाषा पढ़ना है, तो जरा नोट करना कॉपी में। जब कार्य दूसरे की प्रेरणा से पूरी होती है, जब भी कार्य दूसरे की प्रेरणा से पूरी होती है तो उसे हम प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और शॉर्ट तरीके से बनाया हुआ है आपके लिए, लेकिन मैं ऐसे नहीं पढ़ाऊंगा, आपको बताऊंगी जिसमें ऑर्डर होना पाया जाए प्रेरणार्थक कहलाता है। तो साहब ने, साहब नौकर से सफाई करवाता है, साहब नौकर से पानी भरवाता है, साहब नौकर से खाना सबको खिलवाता है, तो ये ऑर्डर देने का जब काम होता है प्रेरणार्थक के ही अंतर्गत आते हैं। पूर्वकालिक क्रिया क्या होती है? वह क्रिया जो एक कार्य समाप्त हो जाती है उसी क्षण दूसरा कार्य स्टार्ट हो जाता है। जैसे बेचारी राधा है, नहा धोकर स्कूल चली गई, तो नहाने का काम तो किया, फिर उसके बाद तुरंत स्कूल चली गई, तो यह कहेंगे भाई साहब एक कार्य समाप्त हो उसी क्षण दूसरा कार्य स्टार्ट हो जाए। सामान्य क्रिया आपकी नहीं है, संयुक्त क्रिया के अंतर्गत बात नहीं हुई है, इसलिए हम कटआउट करेंगे। राइट ऑप्शन आपका बी सही है। टाइम देने का मकसद सिर्फ इतना था ताकि आपको चीजें समझ में आए, आप वो परिभाषा से थोड़ा छुट्टी पा सकें। निम्न में से आपको ओष्ठ बताना है। ओष्ठ, ओष्ठ का मतलब यह है कि जब भी आपको ना ओष्ठ की पहचान करनी है तो कभी भी आपको ओष्ठ की पहचान करने के दौरान आपकी होठ जो है ये गोल हो जाए। आप कहेंगे सर गोल नहीं हुआ तो होस्ट नहीं है, बात खत्म। अगर होस्ट गोल हो गया तो ओठ है, भाई ओठ वही होस्ट होता है, और जब गोल होना पाया जाए तो उसे हम क्या कहेंगे? ट को बोलो ट नहीं हुआ, ऊ को बोलो ऊ, ऊ मतलब गोला हो गया तो ऊ करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। स नहीं हुआ, क नहीं हुआ, कंठ के अंतर्गत यह आता था इसलिए नहीं हुआ। हिंदी वर्णमाला में अंतस्थ व्यंजन, यह अंतस्थ व्यंजन काफी इंपॉर्टेंट है, व्यंजन आप सभी को पूछा हुआ है। कौन है अंतस्थ व्यंजन? अगर अंतस्थ व्यंजन की बात किया गया है तो अंतस्थ व्यंजन गुजरात तोड़ और मरोड़ का काम करते हैं। आप कहेंगे कि साहब इसमें तोड़ मरोड़ का काम क्यों करना चाहते हैं? एग्जामिनर बड़ा चालाक होता है, प्रश्न कैसे पूछता है जरा ध्यान से देखिएगा, एग्जामिनर प्रश्न कैसे पूछता है।
पूछता है अंतस्थ व्यंजन क्या होता है, तो आपको पता होना चाहिए य, र, ल और व होता है। फिर प्रश्न पूछेगा कि आपको जरा, आपको बहुत दिमाग है तो बताओ य और व क्या है। यह आप सभी का साहब ऐसा है कि यहाँ पर अर्धस्वर के नाम से जानते हैं, इस र को हम सभी को लुंठित र कहते हैं, इसको हम लुंठित के नाम से जानते हैं और इस आपको ल को पार्श्विक के नाम से जानते हैं। पार्श्विक व्यंजन होता है, ये लुंठित व्यंजन होता है, ये आपको पता होना चाहिए। अब हम जरा चेक करेंगे इसमें कहाँ है, यहाँ पर स स ह दिया है तो ये तो उष्म व्यंजन है, ये तो आपका उष्म व्यंजन काम कर रहा था, यह करेक्ट ऑप्शन था। ये आपका संयुक्त जो आपका व्यंजन अंतर्गत आता है छ त्रस र य, वह आपका यहाँ काम कर रहा था। ड द उच्चित व्यंजन के अंदर आता है, जिसे आप द्विगुण के नाम से भी जानते हैं। पढ़ना लड़ना में जो ड ढ आता है वही आपका था। तिरालीस तिरालीस प्रश्न आपका ये कह रहा है, तिरालीस का प्रश्न यह है कि आपकी यात्रा मंगलमय हो, मेरी इच्छा है या फिर मेरी आज्ञा है, मेरी संदेह है या विस्मयादि बोध। आप बताइए मेरी विस्मयादि के अंतर्गत आश्चर्यचकित करने वाली है, नहीं साहब इसमें ऑर्डर दिया जाता है कि यह काम वहां से कर लो, आज्ञा दिया जाता है। संदेह होता है तो पिताजी शायद आ रहे हैं, अब ये काम करना बंद कर दो, तो संदेह होना नहीं पाया जा रहा है। मेरी आपकी यात्रा मंगलमय हो, मेरी इच्छा है कि आप पास हो जाओ, मेरी इच्छा है कि आप फेल हो जाओ, आपकी दुआ हो सकती है। ये सारी चीजें जो काम करती हैं हमेशा इच्छावाचक में ही काम करती हैं। चौवालीस नंबर निम्नलिखित में से आप सभी को तत्सम की पहचान करनी है। तत्सम क्या होता है? तत्सम वही होता है, संस्कृत के ही कुछ ऐसे शब्द हैं जो बिना बदलाव के, बिना परिवर्तन हुए कि आपको बोला जा सकता है या लिखा जा सकता है, और उसमें जरा सा अगर तोड़ मरोड़ हो गया है, थोड़ा सा परिवर्तन हो गया है, हिंदी में आ चुका है, उसे हम तद्भव कहते हैं। तो हमें तो यह पहचान करना है कि तत्सम एक्चुअली में है कौन। तो आपको तत्सम की पहचान कर निद्रा यहाँ पर दिया है, अचरज दिया है, घोड़ा दिया है, सांप दिया है, इसके ऊपर चंद्रबिंदु लगा हुआ है तो यह कभी नहीं हो सकता। क्यों? इसके ऊपर चंद्रबिंदु लगा है तो तद्भव का काम करेगा। हर्ष होता तो घोड़ा का काम करता, अचरज भाई साहब यहाँ पर निद्रा देंगे या फिर आप अचरज देंगे। जरा आप ऑप्शन में टच करिए कि आपकी इच्छा किस पे है देने की। तो आपको अगर मैं कहूं कि मुझे नींद आ रही है तो आप कहेंगे नींद के लिए तद्भव होता है साहब, तो आपका राइट ऑप्शन निद्रा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अचरज की बातें यहां पर से समाप्त हो जाती है। फिर आगे चलिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 45 नंबर। ये मत कहना कि सर ये गुड़ा का निशान है, मल्टी है, ऐसा कुछ नहीं है। ये ये एक चिन्ह होता है, एक पहचान होता है, विराम चिन्ह के ही अंतर्गत आता है और आपको तो यह पहचान करना है कि एक्चुअली में कौन सा है अथवा कौन सा नहीं है। देखिए ऐसा है, जब लोप की सूचक की बात किया जाता है, देखिए जब लोप सूचक की बात किया जाता है तो यह हमेशा के लिए ऐसे ही लगता है, हमेशा लोप होता है मतलब छुपा वाला कहानी, लोप का मतलब छुपा वाला कहानी, ऐसा होता है, ये कहानी करेक्ट हो जाता है। अल्प इसलिए नहीं है क्योंकि आपको पता है कि अल्प लिए थोड़ा सा रुकने की बात आती है। जैसे मैं अगर मैं आपसे कहूं कि जरा कॉपी और पेन सब और टमाटर आलू बैगन बाजार से लेकर आना, तो उसको लिखने के थोड़ा अल्प अल्प का नंबर आता है।
अर्धविराम साहब इसलिए नहीं है क्योंकि गलत ऑप्शन है, क्योंकि यहां पर हमसे पूछा था लोप के बारे में। आगे की तरफ चलिए, यहां पर दिया हुआ है छियालीस नंबर का प्रश्न, निम्नलिखित में से एक शब्द फारसी है। एक शब्द एक्चुअली में ऐसा है ना कि फारसी है। अगर मैं आपसे एक बात पूछूं जरा छोटी बातों में कि यह आपका हिंदी जो है किस भाषा का शब्द है, तो आपके मुंह से यही निकलेगा सर हिंदी तो हिंदी भाषा का शब्द ही हो सकता है। नहीं, यह आपका फारसी भाषा जो है उसके अंतर्गत आपका हिंदी आया हुआ है। हिंदी फारसी भाषा का ही शब्द है। हिंदू ये भी, हिंदुस्तान ये भी, ये फारसी भाषा के अंतर्गत आते हैं। अच्छा, जब इतने चीजें हो गई तो यह उर्दू किस भाषा का शब्द है? उर्दू उर्दू का नहीं, ये तुर्की भाषा का शब्द होता है। अंग्रेजी अंग्रेजी भाषा का शब्द नहीं, ये फ्रेंच भाषा का शब्द होता है। ये आपको पता होना चाहिए, एक्स्ट्रा फैक्ट है। कभी कभी लगता है हिंदी हिंदी का है, नहीं, अंग्रेजी अंग्रेजी का है, नहीं, उर्दू उर्दू का है, नहीं भाई ऐसा नहीं है। तो इस फारसी के अंतर्गत कौन आएगा? ये सिंह की बात किया जाए, सियार की बात की जाए, वानर की बात की जाए, बंदर की बात की जाए, ये वो सारे ऑप्शन हैं जो आपके तत्सम या आप सभी कह सकते हैं तद्भव के अंतर्गत आ रहे हैं। मुर्गा मोबाइल बा वाह भाई वाह, तो ये मुर्गा जो होता है बेचारा फारसी भाषा के ही शब्द के अंतर्गत आते हैं। अगले की तरफ चलेंगे, सैंतालीस के बाद यहां पर प्रश्न आपका क्या है, दोहा के प्रथम चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? देखिए ऐसा नहीं है कि मैं दोहा को ऐसे करके और क्लिक करके आगे बढ़ने वाला हूं, नहीं। दोहा से प्रश्न कहां से बनते हैं और कैसे बनते हैं, कितने बनने की संभावना होती है, जरा उस पर हम बात करेंगे। दोहा की अगर कभी बात कर लिया तो इसके चार चरण होते हैं, ये आप सभी को पता होना चाहिए। और इस जब चारों चरण को यहां पर दर्शाया जाता है तो यहां पर एक ही जाके मिलता है, क्या मिलता है वो ध्यान से देखिएगा। पहले चरण की बात की जाए तो तेरह मात्राएं आती है, दूसरे में ग्यारह आती है, इसमें तेरह आता है और इसमें ग्यारह आता है। यह मिला जुला के सब बात आपकी दोहा पे काम करती है। दोहा होती है, कभी एग्जाम में प्रश्न उल्टा कर दिया जाए कि दोहा का उल्टा क्या होता है, तो यह आपका सोरठा होता है। तो साहब ये जरा बताना कि सोरठा में क्या होगा, तो जहां पर उसमें तेरह है वहां ग्यारह हो जाता है, जहां ग्यारह है वहां तेरह हो जाता है। अगर यहां पर अगर ग्यारह और तेरह लिख देंगे और यहां ग्यारह तेरह लिख देंगे तो यह सोरठा का काम करता है। क्यों? इसलिए कि यह दोहा का उल्टा होता है। एग्जाम में साफ साफ प्रश्न बनता है। हमें तो यहां पर तो जाना नहीं था, हमें तो बस सिर्फ उस पर जाना था कि पूछा दोहा के प्रथम चरण, प्रथम चरण कहाँ है? यहां पर है। तो इसमें कितनी मात्राएं होती हैं? तेरह निकल के आती हैं, चौदह ऑप्शन में नहीं है भाई साहब। अगर होता है भी है तो दिया, लेकिन चौदह है ही नहीं, ग्यारह है ही नहीं, तेरह इसलिए करेक्ट है क्योंकि हमें उसके अनुसार चलना है, अनुसार ही काम करता है वो। अड़तालीस, अड़तालीस आपका क्या है कि हरिवंश राय बच्चन को किस कृति के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? मुझे मालूम था बच्चे गलती करने प्रयास करेंगे, यहाँ पर मधुबाला पे जाएंगे, तरंगनी पे जाएंगे, मधुशाला पे मोस्टली चांसेस है कि पचास परसेंट नहीं कह सकता हूं कि अगर साठ परसेंट बच्चा जाएगा तो इस पे जाएगा नहीं। दो चट्टाने की जब बातें आती हैं यहां पर तो उन्हीं के अंतर्गत हरिवंश राय बच्चन को किस कृति के लिए आपको साहित्य अकादमी मिला था, तो आपके दो चट्टाने ही थे और कोई वहां पर नहीं था। उनचास नंबर है आप सभी का कि मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर कई बार एग्जाम की बात की जाए, कई बार एग्जाम में देखने को मिला। अब बात आती है कि साहब कहां कहां देखने को मिला। बात यहां पर मैं आपको बताऊं कि रहीमन पानी रखिए बिन पानी सब सुन, पानी न गए उबरे मोती मनस चुन। भाई ये आपके एग्जाम में ना, चाहे आप किसी भी एग्जाम की बात कर लो, किसी भी एग्जाम की बात कर लो, यह आपका हमेशा के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाता है। और बात किया जाए या किसका काम करता है तो आपका शब्द एक ही रहता है, और अगर अर्थ बेचारे उसके, अगर अर्थ उसके ना अलग अलग निकल के आ जाएं तो स्लेश के अंतर्गत काम करता है, और दो या दो से अधिक शब्द आ जाए उसके अर्थ अलग अलग हो जाएं, यमक के अंतर्गत आते हैं। कंडीशन मेरे दोस्त अनुप्रास पे काम नहीं करता, अतिशयोक्ति में बढ़ा चढ़ा के होता है, अनुप्रास में वर्डों की आवृत्ति बार बार होती है। यमक के बारे में चर्चा किया, राइट ऑप्शन आपका स्लेश करेक्ट है। अब जरा सोचिए कि अगर स्लेश सही है तो क्यों? आपको भी पता चला है कि आपको पहला जो पानी लिखा हुआ इस पानी का कोई मतलब आप सभी को पता नहीं है, तो मैं पानी का मतलब बताता हूं। इस पानी, पहले पानी के लिए हम मोती का इस्तेमाल करते हैं। फिर दूसरे अगर पानी की बात आ गई है तो इस पानी का इस्तेमाल हम किस लिए करेंगे? मेरी दोस्त जो मेरी इज्जत मर्याद होती है, जिसे हम इज्जत कहते हैं, मर्याद कहते हैं, या आप कहते हैं हम उसे उसे प्रतिष्ठा कहते हैं। तो ये प्रतिष्ठाएं जो होती हैं या आपकी उस इज्जत के लिए आती हैं। तो इसका दो हिसाब किताब बन के आया, शब्द बेचारा अकेला, अर्थ अलग अलग दे गया स्लेश के अंतर्गत। पचास है आप सभी का पचास नंबर। अब पचास को देखने का प्रयास करिए, पचास क्या कह रहा है कि क्रिया का प्रभाव, क्रिया का प्रभाव या फल जिस संज्ञा सर्वनाम पर पड़ता है वह वहां कौन सा कारक होता है। उसका जब भी फल पड़ने के बाद कहते हैं ना, कहते हैं कि कर्ता ने कर्म को, तो आपको हमें कर्ता के साथ कर्म और कर्ता के साथ ने, कर्म के साथ को, तो यहां पर क्रिया का प्रभाव या फल जिस संज्ञा या सर्वनाम पर पड़ता है वहां कौन सा कारक होता है मेरे दोस्त? यही कर्म कारक है, ऐसा कारक जो हमेशा देता है। राइट ऑप्शन आया, सही समझ में आया? चलो भाई काफी लोगों को समझ में आया और हम चलेंगे अपन इक्यावन की तरफ। इक्यावन की तरफ आए हुए हैं। हिंदी के लिए आपको, हिंदी के लिए।
क्या है आप सभी का हिंदी के लिए, और इस हिंदी की कहानी के ही अंतर्गत चीजों को तो पढ़ना है। हिंदी के लिए अब तक प्राप्त ज्ञानपीठ पुरस्कार, अब तक ज्ञानपीठ पुरस्कार कितना हो चुका है साहब भाई ये बताना है। प्राप्त ज्ञानपीठ पुरस्कार आठ, नौ, ग्यारह, बारह, जो भी ऑप्शन दिया है हमें तो पता नहीं, हमें तो सिर्फ मालूम है इसकी अगर बात किया जाए तो यह ग्यारह के अंतर्गत आता है। और अगर पहली बार की बात किया जाए, पहली बार कब दिया गया, पहली बार, अगर पहली बार की बात आ गई है तो एक होता उन्नीस सौ अड़सठ का दौर चल रहा था, उसमें पहली बार दिया गया था। अगर ग्यारह ऑप्शन में है तो करेक्ट है। हालांकि आपके एग्जाम से उतना संबंधित नहीं है, लेकिन एग्जाम अगर तोड़ मरोड़ करना चाहता है, जरा सा परिवर्तन करना चाहता है तो इसके साथ खेल सकता है। और इतना भी नहीं है कि गलत है, अच्छा क्वेश्चन था इसलिए लाया था। बावन नंबर है कि चांदनी आपको दिया हुआ है, चांदनी का पर्यायवाची शब्द मना किया हुआ है। आप लोगों के बीच में उस चांदनी को मना किया है कि चांदनी का जो होना चाहिए पर्यायवाची नहीं होना चाहिए। अगर पर्यायवाची नहीं होना चाहिए साहब तो किस चीज का पर्यायवाची दिया हुआ है वह? तो यहां पर आपको जुनाई दिया हुआ है, चांदनी का काम करता है, कौमुदी दिया हुआ है, चांदनी के अंतर्गत आती है, शब्द नहीं है। और आपको यहां पर ज्योत्सना दिया है, सब इन्हीं के काम करते हैं। लेकिन बेचारा ये जो कनक होता है या सोना होता है, ये सोना बाबू जानू वाला नहीं है, सोना मेटल के लिए आता है। और आप कहेंगे क्या होता है, तो ये स्वर्ण जो होता है ये भी किसके अंतर्गत आता है, कनक के अंतर्गत आता है। ये सबसे अलग था इसमें, और पूछा गया था नहीं होना चाहिए साहब, यही ऐसा ऑप्शन था जो नहीं है। तिरपन है कि विजय महेश से लड़ रहा है, वाक्य में भूतकाल रूप बताना है। भूतकाल बताना है कि जो विजय महेश से लड़ रहा है उसका भूत में अगर परिवर्तन किया जाए, पीछे की बात किया जाए तो कैसे आएगा। तो विजय महेश से लड़ेगा, ये तो आगे की बात है, तो हो ही नहीं सकता, हमें भूत चाहिए। विजय महेश से लड़ने वाला है, ये तो अभी बात कर रहा है कि अभी लड़ने वाला है, अभी लड़ने जाएगा वो। विजय महेश से लड़ रहा था, लड़ रहा था, चीजें आपके साहब बीत चुकी हैं। देखिए सर ऐसा है कि आपकी चीजें जो है वो बीत चुकी हैं, और बीत चुकी हैं तो हम कहेंगे भूतकाल करेक्ट ऑप्शन दे देगा। यहां पर दिया हुआ था विजय और महेश लड़ रहे हैं, ये तो अभी बात कर रहा है, ये हो ही नहीं सकता। राइट ऑप्शन आपका सी। गंगा जली उठाना मुहावरा है, और इस मुहावरे का कोई ना कोई एक अर्थ होता है, उस अर्थ को आपको प्रकट करना है, आपके उस जुबान से भी होनी चाहिए उस चीजों को। आप कहेंगे कि सर ऐसे कैसे हो सकता है, जरा समझाने का प्रयास करिएगा।
समझाने का प्रयास सिर्फ इतना ही रहा साहब कि आपको यहां पर दिया गंगा जल उठाना गंगा नहाना नहीं होता, यह भोजपुरी अंतर्गत आता है, गाना क्या होता है, कई बच्चे जानते भी होंगे। एक पात्र में गंगा जल भरना नहीं, कसम खा लेना, कसम खा लेना कि इस बार तो मैं नौकरी लेके रहूंगा और चाहे जितनी भी लड़ाई लड़नी पड़े मैं तैयार रहूंगा, प्रैक्टिस कितना भी क्यों ना करना पड़े मैं तैयार रहूंगा, लेकिन नौकरी को जाने नहीं दूंगा, जान लगा दूंगा। ये आपकी सोच होनी चाहिए। तो गंगा जल उठाना मुहावरा कसम खाना होता है। पचपन है कि आपको अतीत का समानार्थी शब्द बताना है। आपको अतीत, अतीत का समानार्थी शब्द कौन सा है, मना नहीं किया हुआ है, आपसे पूछा हुआ है, तो आपसे गलतियां नहीं होनी चाहिए, आपको तो बताना है। अतिरेक होगा, अधिक होगा, विगत होगा या आगत होगा। आगत मतलब भैया आने वाला कहानी को दर्शाता है, और विगत भैया विगत, विगत की बातें, विगत के ही अंतर्गत वो सारी चीजें आती हैं जो आपके अतीत को दर्शाती हैं। विगत मतलब बीत गया, आगे विगत अतीत की बातें हैं, पहले की बातें हैं, विगत पिछली बातें हैं भाई साहब। यहां पर करेक्ट ऑप्शन। छप्पन है शीला आई और, ध्यान से देखना, अगर रात को दो बज रहा होगा तब भी संयुक्त वाक्य सीख जाओगे। कैसे? शीला आई और अंधे को सहारा दिया, यह वाक्य किस वाक्य भेद का उदाहरण है, सही विकल्प बताइए। अगर रात को कभी साहब दो बज रहा होगा और आपसे पूछा जाए कि संयुक्त वाक्य याद है क्या, बता देना हाँ याद है। संयुक्त वाक्य की पहचान करने के लिए दो आपको ऐसे पढ़ते हैं, दो उपवाक्य प्रधान होते हैं भाई साहब, ऐसे पढ़ा जा सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन एक चीज आपको, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं नहीं पढ़ना चाहते हैं और जुगाड़ सीखना चाहते हैं, उनके लिए स्पेशल जुगाड़ है। अगर आपको कहीं वाक्यांश पढ़ते समय अगर कहीं बीच में और दिख गया, तथा दिख गया, एवं दिख गया, इसलिए दिख गया, वो सारे चीजें क्या कहलाती हैं, हमेशा हमेशा के लिए आपके, हमेशा के लिए क्या कहलाती हैं, संयुक्त वाक्य कहलाती हैं। यहां पर और था, यहां पर और दिया हुआ था, इसलिए हम कहेंगे संयुक्त वाक्य है। मिश्र वाक्य आपका इसलिए नहीं था, इसमें एक उपवाक्य प्रधान होता है, बाकी सब आश्रित होते हैं। नकारात्मक, नकारात्मक का भाव उत्पन्न करता है, प्रश्नवाचक में प्रश्न लगा के बात करता है, कंडीशन अप्लाई नहीं हुआ इसलिए गलत था। सत्तावन है जिस वाक्य में इसलिए और, देखो मैं आपको बताया था जिसमें आपको इसलिए और क्योंकि लेकिन परंतु आदि समुच्चय बोधक शब्द जुड़ते हैं उन्हें क्या कहता है, संयुक्त कहते हैं। देखिए यहां पर लिखा था और क्योंकि आ जाए, क्योंकि आ जाए, चाहे आप सभी का लेकिन आ जाए, तो वो सारी ऑप्शन क्या कहलाते हैं, हमेशा के लिए संयुक्त वाक्य कहलाते हैं। संयुक्त वाक्य की पहचान करने के दौरान आपको इतना बस पता होना चाहिए कि लाइन कितनी भी बड़ी हो, हमें तो बस ये चेक करना है कि उसमें है कि नहीं है, क्या आपका वही और अथवा लेकिन परंतु क्योंकि।
अट्ठावन नंबर है, निम्नलिखित प्रश्न दिए गए चार विकल्पों से उस विकल्प का चयन करें जो मुहावरे का अर्थ प्रकट सर्वश्रेष्ठ, सर्वश्रेष्ठ मतलब बढ़िया वाला रूप से वाक्य व्यक्त करता है। उड़ती चिड़िया पहचानना। दादाजी कहते थे, आज भी कहते हैं कि उड़ती चिड़िया को मैं पहचान लेता हूं। अच्छा, तो उड़ती चिड़िया को पहचाना एक रहस्य की बात को दूर जाना ले जाना, रहस्य की बात नजदीक ले जाना, या रहस्य की बात दूर से जाने देना, या रहस्य की बात पिंजरे में रख देना, क्या कहेंगे उड़ती चिड़िया को पहचानना। भाई साहब पिंजरे की कहानी यहां पर उत्पन्न नहीं होती, पिंजरे की कहानियां उत्पन्न नहीं होती। रहस्य की बात दूर से ही जान लेना कहते हैं उड़ती चिड़िया की पहचान कर लेना। उनसठ नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग नहीं है। पुल्लिंग नहीं है तो यानी कि यह हो सकता है वह स्त्रीलिंग के बारे में पूछा हुआ है, लेकिन तीन ऑप्शन ऐसे हैं जो पुल्लिंग आपको दर्शाएंगे। जीरा, नमक और अगर पीपल की बात किया जाता है तो यह पुल्लिंग को दर्शाते हैं, लेकिन मना किया था पुल्लिंग नहीं होना चाहिए, तो आपका लो दाल भैया स्त्रीलिंग के अंतर्गत आता है, दाल आपका स्त्रीलिंग के अंतर्गत आता है। साठ नंबर आपका प्रश्न है, हिंदी साहित्य के कितने कालखंडों में विभक्त किया गया है, विभाजन किया गया है। तो आपको ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को एक बार दो बार मिला है, तो उसके लिए हम कह सकते हैं कि भाई साहब एक तो आपका आदि काल होता है, ये आप सभी को पता है, आदिकाल होता है। दूसरा आप सभी का निकल के वही आता है बेचारा भक्ति के अंतर्गत आता है, और एक होता है रीति रिवाज वाला नहीं है, यह रीति काल के अंतर्गत है। एक आप लास्ट में जानते हैं आधुनिक जो होता है, जो चल रही चीजें आधुनिक काल के ही अंतर्गत आती हैं। तो हम यह कह सकते हैं कि आपका ऑप्शन जो है एक है, दो है, तीन है, चार है, तो चार ऑप्शन में करेक्ट ऑप्शन हो जाता है। समझ में आया? आया। तो ये आपकी क्लासेस है, आपके ऐप पर चल रही है, मात्र आपको टू डबल नाइन, ये आपको पता है सीएचएस के लिए श्योर सिलेक्शन बैच है। ये आपके CRPF भाई ट्रेडमैन के लिए आपकी क्लासेस जारी हैं, टू फिफ्टी की आपको ऐप पर ही मिलेंगी क्लासेस सब, और अच्छे से जुड़ना है और लास्ट में मुझे स्कोर बताना है। संकल्प बैच आपकी क्लास है जो आपके बैच पर क्लासेस चल रही हैं। पूरे संपूर्ण बात किया जाए CRPF संकल्प बैच या सीआर सिलेक्शन बैच, या फिर आप कह सकते हैं उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के लिए बात किया जाए तो यहाँ पर मैथ खतरनाक भाई साहब, रीजनिंग है, ये हिंदी जो आपको कल सिलेक्शन करीब ले जाती है। ये जीएस भाई साहब बहुत इंपॉर्टेंट है, रीजनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, जो सिलेक्शन सब करीब आपके लेके जाते हैं। ये सारे वो क्लासेस हैं जो आपके ऐप मिलेंगे। और रात आठ बजे की बात की एकदम बेसिक से अजय सर की क्लास चलती है, वो भी आठ बजे। और आपका स्कोर कितना रहा इस साठ में से जरा बताने का प्रयास करिएगा कि कितना स्कोर आप कर सके हैं अभी तक। और हमारी मुलाकात आपसे होगी कब, हमारी आपकी मुलाकात होगी कब? अब आपकी मुलाकात होगी शाम पांच बजे। शाम पांच बजे ही मुलाकात होगा, ये शाम पांच बजे ही मुलाकात होगा। रोज शाम को यह पांच बजे ही क्लास चलती है, किसी बच्चे को डरना नहीं है। शाम पांच बजे ही आप सभी की ये क्लास चलती है, ये आपको पता होना चाहिए, कभी डरना नहीं है। होगा कल का क्वेश्चन होगा मस्त आपका, कल आपका मस्त वाला क्वेश्चन होगा। मस्त का मतलब खतरनाक, लाजवाब, वो सारे क्वेश्चन नहीं होंगे, सब मस्त क्वेश्चन होंगे। और आपको ना धैर्य रख के रखना पड़ेगा। कमेंट बॉक्स में एक बार छोड़िए फटाफट कि सर मेरा एक्चुअली में इतना सही हुआ है और इतना गलत हो गया है। अगर गलतियां हुआ है तो सुधार करिएगा दोस्त। कुछ करना नहीं है जीवन में, वो सारी चीजों को करना है जो आप लोग चाहते हैं, और वो कभी भी नहीं करना है जो आप लोग नहीं चाहते हैं।
मेहनत करिए, तंदुरुस्त रहिए, पढ़िए, घर परिवार के साथ रहिए बढ़िया से। मिलेंगे नेक्स्ट वाली क्लास में, वही आपका एक निर्धारित समय जो होता है करीब करीब पाँच बजे।